जल चक्र और water cycle. जल चक्र वाष्पीकरण, संघनन और वर्षा का एक सरल गोलाकार चक्र है। आइए जानें बारिश कैसे होती है। जब सूर्य चमकता है तो सूर्य की गर्मी पानी को गर्म कर उसे एक अदृश्य गैस में बदल देती है, जिसे जलवाष्प कहते हैं। जल को वाष्प में बदलने की इस प्रक्रिया को वाष्पीकरण कहते हैं। चूँकि गैस तरल पदार्थों की तुलना में हल्की होती है, जलवाष्प आकाश में ऊपर उठती है और गैस के तापमान के कारण वे पृथ्वी की सतह से आगे की ओर चली जाती है। तो आकाश में जल वाष्प ठंडा हो जाता है और वापस छोटी पानी की बूंदों में बदल जाता है। जलवाष्प का जल की बूंदों में परिवर्तन को संघनन कहा जाता है और यह वाष्पीकरण के विपरीत है। बादल पानी की छोटी-छोटी बूंदों से बने होते हैं। अत जब आकाश में संघनन होता है तो बादल बनते और बढ़ते हैं। बूंदें आपस में टकराती हैं और बड़ी बूंदें बनाती हैं। जब बूंदें भारी हो जाती हैं तो गुरुत्वाकर्षण के कारण गिरती हैं, यहाँ तक कि वे बढ़ते हैं और बादल से ज़मीन तक अपनी यात्रा के दौरान एक दूसरे से टकराते हैं और ज़मीन तक पहुँचने वाली हर एक बारिश की बूंद 10 लाख मूल छोटी पानी की बूंदों से बनी होती है। इस प्रक्रिया को अवक्षेपण कहते हैं। जब सूर्य उन पर चमक सकता है और पूरी प्रक्रिया फिर से होती है। इस पूरी प्रक्रिया को जल चक्र कहा जाता है और पानी जीवित रहने के लिए पानी की ज़रूरतों को पूरा करते हुए ज़मीन से आसमान की ओर बढ़ता रहता है। आई जल चक्र के चरणों को देखें। वाष्पीकरण। जल का जलवाष्प में परिवर्तन को वाष्पीकरण कहते हैं। संघनन। जलवाष्प का बादलों में बदलाना संघनन कहलाता है। वर्षान। वर्षा, बर्फ या ओलों के रूप में आकाश से गिरने वाले पानी की प्रक्रिया को वर्षान कहा जाता है। पानी आकाश में वाष्पित हो जाता है और यह चक्र चलता रहता है। Thank you. Visit thelearnyn dot com.